Hi hello friend, welcome back to my channel Tanvi kitchen channel में आप सभी का मोस्ट वेलकम है। तो आज हम लेके आए हैं नान की रेसिपी। तो ये देख सकते हो नान कितने सॉफ्ट और कितने दिखने में अच्छे लग रहे हैं। वे जैसे ही ये अच्छे बनाए हैं वैसे ही हम इसका इजी सा तरीका बताने वाले हैं। कम समय की बचत होगी और समय की भी बचत होगी, गैस की भी बचत होगी। झटपट से आपके नान ये बन के रेडी हो जाएंगे। तो ऐसा इजी तरीका मैं आपको बताने वाली हूँ। तो ये देखिए, ये मैंने एक परात ली है आटा लगाने वाली और इसमें मैं डाल दे रही हूँ मैदा। तो मैदे की जगह आप गेहूं का आटा भी ले सकते हो और आधा मैदा और आधा आटे से भी आप नान बना सकते हो, पर मैं पूरा मैदे का ही नान बनाने जा रही हूँ। तो ये मैंने करीबन तीन कटोरी मैदा ले रही हूँ। तीन कटोरी मैदे से हम बनाने वाले हैं नान। तो नान बनाने के लिए मैंने तीन कटोरी मैदा लिया है। अब मैं इसमें डाल दे रही हूँ नमक। नमक अपने स्वाद के अकॉर्डिंग देख के डालिएगा। मैंने करीबन आधा चम्मच डाला है और ये डाल दे रही हूँ मैं मीठा सोडा, जो खाने वाला सोडा होता है वो डाला है। और ये डाल दे रहे हैं बेकिंग पाउडर। तो मीठा सोडा बेकिंग पाउडर जरूर डालें, यदि या ना हो तो आप इजीली आप जैसे इनो आता है वो सभी जगह मिल जाता है, छोटी मोटी शॉप में भी मिल जाता है, तो आप इसमें इनो भी ऐड कर सकते हो। तो इनो को अच्छे से मिला दीजिए। और अब इसको मिलाने के बाद में अब इसका डो तैयार करने के लिए हम तैयार करने वाले हैं। आप इसकी जगह डो को तैयार करने के लिए गर्म पानी भी ले सकते हो, पर मैं इसकी जगह क्या कर रही हूँ, दूध ले रही हूँ। दूध ये मैंने गर्म वाला लिया है, गर्म दूध है ये देख सकते हो। और ये मेजरमेंट से देखें तो मैंने एक कप दूध लिया है, बिल्कुल गर्म है। और ये एक कटोरी के लगभग मैं ले रही हूँ दही। तो दही है ये खट्टा वाला है और इस गर्म दूध में डाल दे रहे हैं। तो आप सोच रहे हैं गर्म दूध में दही खट्टा वाला डालेंगे तो फट जाएगा। हाँ ये जरूर फटेगा, पर फट फट जाएगा वो फर्क कोई नहीं पड़ता इसमें, फट जाएगा जब भी हमारा बहुत ही अच्छा नान बनेगा, जब भी अच्छा बनेगा। और इसमें मैंने डाली थी चीनी। तो चीनी हम इसलिए डालते हैं कि खमीर जल्दी सा उठ पाए। जैसे हम कुछ भी बनाते हैं तो खमीर जल्दी उठ जाता है, चीनी डालते हैं तो हमारा इतना ही फल जब हम इसमें डालेंगे चीनी और जल्दी खमीर उठेगा तो जल्दी ही हमारे नान बन के बनने के लिए डो तैयार हो जाएगा। और इसमें करीबन चार चम्मच मैंने डाला है ऑयल। तो ऑयल कौन सा डाला है, ऑलिव ऑयल डाला है। आप कौन सा भी ऑयल डाल सकते हो, बस सरसों का ऑयल छोड़ के। तो ये देखिए, ये मैं डो बना रही हूँ। तो ये क्लिप मैं डालना स्किप कर गई, एक क्लिप नहीं मिली, मेरे पास थी नहीं। तो वो उसमें मैंने क्या किया है, जो हमने दूध दही सब कुछ डाल के और तैयार किया वो इसमें मैंने डाल दिया है और पूरा डाला है, बिल्कुल भी नहीं छूटा है, मैंने पूरा इसमें डाला है। यदि आपके कम पड़ जाए तो इसमें पानी भी ऐड कर सकते हो, पर वो गर्म करके डालिएगा। और मैं ये क्लिप डालना स्किप कर गई, इसमें नहीं बना पाई, रिकॉर्ड नहीं कर पाई, इसलिए सॉरी प्लीज़। पर आप इस तरह से करिएगा, यदि आप जो आप बना रहे हो दूध से तो पूरा उसी से डो लगाइएगा। मैं उसी से डो लगाई हूँ, ये दूध और दही ये सब डाला है, बस पानी इसमें मैंने बिल्कुल भी ऐड नहीं किया है। तो ये देखिए बिल्कुल मेरे हाथों की चिपचिपा सा हो रहा है बिल्कुल। तो इसके लिए मैंने एक चम्मच और ऑयल हाथों में लिया है और एक चम्मच और ले लूँगी। तो इससे ऑयल हम लगाएंगे तो हम जब नान बनाएंगे तो उसमें मॉइस्चर बना रहेगा, तो ऑयल, ऑलिव ऑयल कोई नुकसान नहीं करता है। ऑलिव ऑयल हो तो लीजिए, यदि ऑलिव ऑयल ना हो तो कौन सा भी आप रिफाइंड ऑयल ले सकते हो। अब मैंने ये डो अच्छे से लगा लिया है। अब मैं क्या करने वाली, एक लिए पॉलीथीन, जो सब्जी की पॉलीथीन तो सभी के पास होती है, उसमें इसमें डाल देंगे। इससे में हम क्यों डाल रहे हैं कि जब हम इसको रेस्ट के लिए छोड़े तो इसमें जो गर्माहट है, डो में गर्माहट हो ठंडा ना हो पाए, उससे हमारी जल्दी आटा जो खमीर है इसके अंदर उठ पाएगा। तो इसको रेस्ट के लिए मैं करीबन दो घंटे के लिए छोड़ूँगी। तो दो घंटे के बाद में आपका बिल्कुल आटा डबल हो जाएगा। तो दो घंटे हो गए हैं और हम देख सकते हैं, देखिए हमारी पॉलीथीन कैसे हो रही है, जैसे फटने को तैयार हो रही है। तो ये आटा बिल्कुल फूल चुका है और इसमें हमने गर्म ही पानी यूज लेना है। यदि आप पानी से लगा रहे हो, मैंने गर्म दूध लिया है तो गर्म थोड़ा दूध थोड़ा ज़्यादा गर्म था तो उसमें दही भी डाला है तो टेम्परेचर डाउन नहीं हुआ था। तो अब ये मैंने फूल गया है तो उसके बाद में मैं क्या करूँ, डो को ये देखिए कैसे खिंचा खिंचा रबड़ जैसा हो गया है। तो हाथों पे थोड़ा सा ऑयल लगाया है और इसको ऐसे पटक पटक के हम इसको अच्छे से लगा दे रहे हैं। तो थोड़ा सा मैंने मैदा हाथों में लिया है क्योंकि हाथों की चिपका जा रहा था ये, तो थोड़ा सा मैदा हम हाथों में ले लेंगे तो डो चिपकना बंद हो जाएगा। इस तरह से लगाएंगे तो डो अच्छे से लग पाएगा। तो इस डो को अच्छे से हमें मसल मसल के तैयार करना चाहिए। पटक पटक के हम करेंगे तो इसमें एयर जाएगी, एयर जाएगी तो अच्छे से हमारे नान बिल्कुल फ्लफी स्पंज अच्छे बनेंगे, मुलायम बनेंगे। तो आधा मैंने ले लिया है डो और आधा मैंने रख दिया है। और अब इसके हम नान बनाने वाले हैं। नान बनाने के लिए मैं छोटे-छोटे से पेड़े तोड़ दे रही हूँ। पेड़े जैसे आपको कितने बड़ा नान बनाना है, छोटा बनाना है, बड़ा बनाना है, उसके अकॉर्डिंग आपको पेड़े तोड़ लेना है। तो मैं नान ना तो ज़्यादा बड़े बना रही हूँ ना ही छोटे बना रही हूँ, उसके अकॉर्डिंग मीडियम साइज़ के ही इसके पेड़े तोड़ रही हूँ। यदि आप और छोटे बनाना चाहो तो और छोटे पेड़े तोड़ सकते हो इनके। तो इस तरह से मैंने पाँच छः के लगभग पेड़े बना लिए हैं और अब इन्हों को थोड़ा सा हाथों पे मैं ऑयल लगा के इसके छोटे-छोटे से पेड़े इस तरह से बना लूँगी। तो इसके नान मैं ऐसा तरीका मैं शेयर करने वाले हूँ कि आपके नान जैसे आप तवे पे बनाते हो तो एक ही नान बनाने में पाँच पाँच के छः के लगभग मिनट लग जाते हैं, पर ऐसा तरीका मैं शेयर करूँगी कि पाँच छः मिनट में आपके ढेर सारे नान बन जाए और ज़्यादा गैस भी ना लगे और समय की भी बचत हो पाए। तो ये मैंने पेड़े हैं जो अच्छे से रख दिए हैं, पूरे बना लिए हैं और एक पेड़ा मैं रख ले रही हूँ चकले पे। तो चकले की जगह आप चॉपिंग बोर्ड भी ले सकते हो, उस पर भी आप ये बना सकते हो नान, और ये आप स्लेब पे भी बना सकते हो। तो मैंने चकला लिया है और हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगा लिया है और ऊपर हम डाल लेंगे थोड़ा सा मैदा, स्प्रिंकल कर लेंगे तो चिपके ना इसलिए। अब इसको बेलना स्टार्ट करेंगे। तो बेलना कैसा है, हमें अंडाकार साइज में बेलना है। तो अंडाकार साइज में क्या है, बेलने से दिखने में भी अट्रैक्टिव लगते हैं नान, ज़्यादातर अंडाकारी साइज में दिखते हैं। ऐसे आप रोटी की तरह भी बेल सकते हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, पर दिखने में अच्छे लगते हैं, इसलिए हम अंडाकार साइज में इसको बेलने वाले हैं, लंबी लंबी साइज में। तो इस तरह से आप नान को बेलिएगा। तो नान है जो बहुत ही इजी से तरीके से बन जाते, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। आप नान बनाने जा रहे हो तो roti जैसे गेहूँ के आटे का भी नान बना सकते हो और यदि मैदा और गेहूँ का आटा आधा आधा करके भी आप आटा लेके और उससे भी नान बना सकते हो। अभी अंडाकार साइज़ में मैंने बेल लिया है और इस पर मैं डाल दे रही हूँ कलौंजी। तो कलौंजी सेहत के लिए ऐसी भी अच्छी होती है, कलौंजी डालिए और ऊपर से मैं धनिया पत्ती है जो अच्छे से धो ली है, धोने के बाद में ही इसको ऊपर लगा दे रही हूँ। तो धोने के बाद में थोड़ी गीली रहती है तो धोने के बाद में ही आप इस पर डालिएगा और बेलन से इसको अच्छे से रोल कर लीजिएगा तो अच्छे से चिपक जाएगी। तो इसी तरीके से और नान मैं इस तरह से बेल लूँगी, पूरे बेल के जितने आपको बनाने हो उतने बेल के और एक प्लेट में रख लीजिए। प्लेट में रख के और फिर आप एक साथ ये नान बनाइए। ढेर सारे नान एक साथ बना सकते हो, इतना इजी तरीका शेयर करने वाले हों। तो उसके लिए मैं और एक दो से तीन के लगभग ही नान बेल के रखूँगी, क्योंकि एक साथ तीन तीन मैं नान बनाने वाली हूँ। आप यदि और छोटे साइज़ में बनाओगे तो छः से सात के लगभग आपके नान बन के रेडी हो जाते हैं। तो मैं ये करीबन मीडियम साइज़ के नान बना रही हूँ तो ये करीबन तीन ही आ पाएँगे उसमें। तो यदि आप और छोटी साइज़ की बनाओगे तो छः से सात के लगभग आपके नान एक साथ बन जाएँगे। तो दोबारा से मैं इस पर कलौंजी और पत्ती है, धनिया पत्ती वो स्प्रिंकल करके और अच्छे से पे बेलन रोल करके और चिपका देंगे तो इसमें दिखने में अट्रैक्टिव लगते हैं। तो इस तरह से पूरे बेल लेंगे हम। तो मैंने पूरे बेल लिए हैं। तो ये देखिए, ये मैंने लिए हैं एल्यूमिनियम की कढ़ाई। तो आप एल्यूमिनियम की कढ़ाई लीजिए, आप यदि आपके पास लोहे की हो तो लोहे की भी ले सकते हो, पर मैंने लोहे की कभी यूज़ नहीं की है। लोहे का तवा ज़रूर यूज़ किया है। यदि आपके पास कढ़ाई पे नहीं बनाना चाहो तो तवे पे बना सकते हो। तो ये एल्यूमिनियम की कढ़ाई पे बनाना मैं बता रही हूँ, बहुत ही आसान ईजी से बन जाएगा। और इस पर मैं लगा दे रही हूँ ऑयल। ऑयल क्यों लगा रहे हैं कि हमारी roti चिपके ना, बिल्कुल भी इस पर नान चिपके ना। और ये मैंने जो बेल के रेडी की थी पहले से ही, तो इस पर मैं उल्टा करके इस पर पानी लगा दे रही हूँ। पानी अच्छे से लगा देना है। पानी अच्छे से लगा दोगी तो आपकी roti बिल्कुल भी नहीं निकलेगी। जैसे कई लोगों की शिकायत रहती है कि roti सेकते टाइम हम उल्टा करके सेकते हैं तो हमारी roti निकल जाती है, पर आप अच्छे से पानी लगाओगे तो आपकी roti बिल्कुल भी नहीं निकलेगी। और आप कढ़ाई को गर्म होने के बाद में ही roti को चिपकाइएगा, बिल्कुल भी आपकी roti नहीं निकलने वाली है। यदि आप पहले ही चिपका दोगे तो आपकी roti निकल सकती है। तो ये मैंने गर्म होने के बाद में ये नान लगा दिए हैं और आप देख सकते हो इस पे बबल से दिखने लगे हैं। ये देखिए, ये बबल से दिखने लगा, इसका मतलब ये नीचे से सिक गए हैं, सिकने लग गए हैं। तो ये देखिए एयर से दिखाई दे रहे हैं इस पे। और अब हम इसको दोनों तरफ के कुंदे हैं कढ़ाई के, उसको उठा के और सेफ्टी के साथ उठाइएगा। मैं लूँगी कपड़ा, कपड़े से दोनों तरफ से इसके जो कुंदे हैं उनको हाथों में लेके और हम इसको अच्छे से आंच पे सेकेंगे। तो ये गैस की फ्लेम आपको तेज़ ही रखनी है। जैसे आप मैंने नान रखे थे उस टाइम भी इसको फुल फ्लेम पे कर रखा था और इस टाइम सेक रहे हैं। जब भी आपको गैस फुल फ्लेम पे ही रखना है और फुल फ्लेम पे होगी तो कढ़ाई पे पूरी तरह से आँच आ पाएगी एक समान एक मात्रा में। तो मैं इस तरह से सेक रही हूँ तो उससे भी नान आसानी से सेके जा रहे हैं और फुल फ्लेम पे है मेरी पूरे गैस और इस पर सेक रही हूँ इस तरह से। तो इसको पूरा टाइम कितना लगेगा बनने में? पाँच से छः छः के लगभग आपकी एक साथ नान इतने तीन बन के रेडी हो जाएँगे। मैंने तीन बना रही हूँ क्योंकि मीडियम साइज़ के नान है, ना तो ज़्यादा बड़े हैं ना ज़्यादा छोटे हैं, तो तीन नान बन के रेडी हो गए हैं। और यदि आप और छोटे साइज़ के बनाओगे तो छः के सात के लगभग नान आपके एक साथ ही रेडी हो जाएँगे बन के। तो ये देख सकते हो मेरे अच्छे से, बहुत ही अच्छे से नान सीख गए हैं। देख सकते हो बिल्कुल अच्छे दिखाई दे रहे हैं, ना तो जले हैं, बिल्कुल भी नहीं जले हैं और बहुत ही आसानी से नान बन के रेडी हो गया है। तो अब मैं इस पे लगा दे रही हूँ घी। घी की जगह आप ऑयल भी लगा सकते हो, मैं इस पे ऊपर ही घी लगा दे रही हूँ। तो इस तरीके से आप बनाओगे जैसे आपके घर में बर्थडे पार्टी हो या कोई और फंक्शन हो, एक साथ आप ढेर सारे नान मिनटों में बना के रेडी कर सकते हो। आप पहले सब्जी बना लीजिए और फिर जब आपको खाने का मन हो, जब आपको सर्व करने हो, उस टाइम झटपट से इस तरह से नान ढेर सारे एक साथ बना के और आप एक साथ बहुत सारे बना सकते हो। बहुत ही इजी सा तरीका मैंने बताया है और यूट्यूब पे यदि आपने पहले देखा होगा तो उससे कम मैंने तरीका उससे अच्छा ही बताया होगा। और ये देखिए मैंने तीनों नान निकाल लिए हैं वो और नान भी मैंने इसी तरीके से पूरे बना लिए थे। और नान है जो मैंने सर्व कर दिए हैं और लास्ट के बचे हुए नान है जो आपको मैं दिखा रही हूँ। तो मेरे पूरे नान बन के रेडी हो गए हैं और नान बहुत ही सॉफ्ट और बिल्कुल भी कच्चे नहीं रहते हैं। इस तरीके से बनाओगे, ज़्यादा मोटे साइज़ के बनाते हैं तो कच्चे रह जाते हैं और फिर हमारे पेट में गैस बन जाती है, पेट खराब हो जाता है। तो थोड़े नान पतले साइज़ के ही सही रहते हैं और मुलायम बिल्कुल और स्पंजी बहुत ही सॉफ्ट हमारे ये नान बन के रेडी हुए हैं और ढेर सारे नान बनाने का तरीका भी मैंने शेयर किया। अच्छा लगा हो वीडियो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और हाँ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट रेसिपी में। Okay bye.